बीजेपी बंपर जीत की और बढ़ती हुई दिखे रही एक सो चालिस एक सब्सक्राइब मैंने पहले ही कहा था मद्ध प्रदेश में कोई कांटे की ठकर नहीं है भारती जनता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी प्रधान मंत्री जी के प्रति प्रेम उनका नेत्रत अमित साहजी की रणनीती नडड़ा जी की का मार्ग दर्शन कारिकरताओं का अनथक परिस्रम और हमारी प्रदेश की सरकार की अनेकों योजनाएं जिनने जनता की जिन्दगी बदली है और विकास ये इस पस्ट बताते थे के भारती जनता पार्टी भारी बहुमत से जीतेगी मैं तो हमेंसा आत्म विस्वास से भरा रहा और मैंने सदेब कहा कि जो एक जिक पोल कह रह हैं और हम भारी भूमत से जीतेंगे क्या लगता है लाडली बहना का कमाज है कि कांटे की टककर कांटे की टककर लाडली बहनाओं ने सारे कांटे निकाल दी कोई कांटा बचे ही नहीं मैंने ऐसा चुनाओं नहीं देखा कि जहां जाते थे पुरसों की भीर तो होती थी ले अभी भी मैं कई जगे जाता हूं तो बेहने दोड़ के जाती और ये कहती कि भीया अपन जीत रहें वो ये नहीं कहती कि बीजेपी की सरकार बनेगी कि आपकी सरकार बनेगी वो ये कहती कि अपन जीत रहें अपन जीत रहे हैं मतलब बीजेपी की जीत में बेहनों को अपनी जीत दिखाई दे रही है और इसलिए लाडली बेहना ने सच मुछ में चमतकार किया है वोटिंग के बाद हमारे बीजेपी की कई नेताओं से बात थी अनुप चारी चर्चा में भी आप 140 तक वोचे बीजेपी अन्य नेता भी 140 तक नहीं पोच पारें 120-225 एक 130 तक ही पोच पारें लेकिन यह तो जिस तरह से बताया जा रहा है आप 40 सबसे हाइस आप का था लेकि रहा है और जनता की जैसे भीड उमड रही है नतीजे अब प्रित्यासित आएंगे अभूत पूर्व आएंगे अब मुझे कुछ कहना नहीं है उनको दावा करने का अधिकार है भाई उनको दावा करने दीजिए